हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class ninth science chapter fourteen natural resources, जिसमें हम जो आज स्टार्ट करने जा रहे हैं वो नेक्स्ट बायोजियोकेमिकल साइकिल है, जो कि है हमारी कार्बन साइकिल। अभी तक आप हमारे प्रीवियस वीडियोस में जो नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में देखा, फिर हमने बायोजियोकेमिकल साइकिल क्या होती थी और मेनली हमने जो था इसमें वाटर साइकिल और नाइट्रोजन साइकिल के बारे में देखा था। अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें। साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो है कार्बन साइकिल। आपको पता है कार्बन जो है वो वेरियस फॉर्म में मिलता है अर्थ में, है ना, अलग-अलग तरह से। यदि हम इसके एलिमेंटल फॉर्म की बात करें तो डायमंड एंड ग्रेफाइट के फॉर्म में मिलता है। डायमंड जो है it is the purest form of carbon, सबसे प्योर फॉर्म जो कार्बन का है वो डायमंड है, ठीक है। तो एलिमेंटल फॉर्म में ये ग्रेफाइट एंड डायमंड में मिल गया, मतलब सिर्फ कार्बन के फॉर्म में। अब यदि हम कंबाइंड फॉर्म की बात करें तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में मिलता है एटमॉस्फेयर में। उसके बाद carbon, carbonate and hydrogen carbonate salt के फॉर्म में जो है, है ना, सी वाटर में मिलता है, अलग-अलग मिनरल्स में प्रेजेंट रहता है और बहुत सारे ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें कार्बन प्रेजेंट रहता है जो हमारे लाइफ के लिए ज़रूरी होते हैं। जिनमें यदि हम मेनली बात करें तो प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, फैट्स हैं, है ना, इन सब में कार्बन जो होता है वो प्रेजेंट होता है। फिर विटामिन्स हैं, न्यूक्लिक एसिड है, है ना, इन सब में कार्बन प्रेजेंट रहता है। फिर देखें तो जो एनिमल्स होते हैं उनके एंडोस्केलेटन और एक्सोस्केलेटन जो होते हैं, एंडोस्केलेटन मतलब हमारा बोन है ना, इसी तरह कैलकेरियस जो है कैल्शियम कार्बोनेट्स की एक्सोस्केलेटन, जैसे हमने स्टार फिश में देखा है बाहर की लेयर हार्ड होती है, तो एंडो और एक्सोस्केलेटन का फॉर्म भी जो है वो कार्बोनेट सॉल्ट से ही होता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि कार्बन जो है वो लाइफ फॉर्म में अलग-अलग तरह से इनकॉर्पोरेटेड है, है ना, अलग-अलग तरह से लाइफ फॉर्म में प्रेजेंट है। और सबसे बड़ी बात ये जो है ये फोटोसिंथेसिस में भी इन्वॉल्व है। किस तरह से? क्योंकि फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड का ही यूज़ होके ग्लूकोज में कन्वर्जन होता है, जो कि दोनों ही कार्बन कंपाउंड है, ठीक है ना। तो ये इस तरह से मेनली दिस प्रोसेस ये जो है, तो मैंने अभी बताया कि ये ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट होता है। अब ग्लूकोज जो है फिर, अ, एनर्जी के यूज़ में वापस से कन्वर्ट होके वापस कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाता है, है ना, तो ग्लूकोज फिर कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि कार्बन एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल है, है ना, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है बायोलॉजिकली। कार्बन का उपयोग जो है बहुत ज़्यादा होता है। अब ग्लूकोज का यूज़ होगा या वापस कार्बन डाइऑक्साइड ये आएगा। तो इस तरह से ये जो प्रोसेस है ये एटमॉस्फेयर में कंटिन्यू चलती रहती है। अब देखिए कार्बन डाइऑक्साइड इन एटमॉस्फेयर है, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड के फॉर्म में जो है वो एनिमल्स में आ गया। ऑर्गेनिक कंपाउंड मतलब ग्लूकोज के फॉर्म में। अब उसके अलावा भी ये कोल के फॉर्म में भी होता है, कार्बोनेट्स के फॉर्म में भी होता है, यहाँ से लाइमस्टोन के फॉर्म में भी है। अब या तो इस फॉर्म में आएगा या फिर ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड थे ये प्लांट्स से एनिमल्स में आ गए। एनिमल्स से फिर ये पेट्रोलियम में कई बार बदल जाते हैं या इनमें शेल्स वगैरह जो एनिमल्स के रहते हैं उनमें कार्बन होता है। फिर ये इस तरह से ये सब जो वापस इनका डिकम्पोजिशन हो जाता है और ये कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में वापस से एटमॉस्फेयर में रिलीज़ कर दिए कर दिए जाते हैं। तो इस तरह से ये जो इनकी कार्बन साइकिल है वो चलती रहती है, है ना। कंटिन्यू इस तरह से लाइफ में कार्बन साइकिल जो है वो चलती रहती है। तो कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड जो है ग्लूकोज में कन्वर्ट हुआ, फिर ग्लूकोज से वापस से कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया, है ना। आपने देखा है जो फॉसिल्स फ्यूल का फॉर्मेशन हुआ, तो फॉसिल्स फ्यूल को हमने यदि बर्न किया तो it's also change into the carbon dioxide, ये वापस से कार्बन डाइऑक्साइड में चेंज हो गया। मतलब कुछ भी होके कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में एटमॉस्फेयर में रिलीज होता रहता है। अब जब हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर रहे हैं तो green house effect को समझना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड से ही रिलेटेड है green house effect. तो green house effect होता क्या है वो यदि हम देखें तो दरअसल जो हिली एरियाज थे जहाँ पर प्लांट को सफिशिएंट क्वांटिटी में सनलाइट नहीं मिल पाती थी, वहाँ ग्लास बॉक्स बनाए जाते थे। आपको पता है ग्लास बॉक्स या ग्लास का एक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है कि ये हीट को अंदर आने तो देता है, मतलब हीट एनर्जी ट्रैप कर लेता है, बट बाहर नहीं जाने देता है, बाहर नहीं निकलने देता। तो टेम्परेचर ज़्यादा रहता था, हीट ज़्यादा मिलती थी और प्लांट्स अच्छे से ग्रो करते थे। सेम फिनोमिना जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ है। कार्बन डाइऑक्साइड की क्वांटिटी बढ़ने के कारण, प्लांट्स अर्थ पे कम होने के कारण, क्योंकि हमने देखा है कार्बन डाइऑक्साइड को जो कन्वर्ट कर सकते हैं वो सिर्फ प्लांट्स कर सकते हैं, तब इनकी क्वांटिटी बढ़ गई तो ये क्या हो गया, ये चारों तरफ से इन्होंने एज ए ब्लैंकेट जो है वो कवर कर लिया। अब इन्होंने ऐसे कवर कर लिया तो अब जो सनलाइट की हीट एनर्जी है मेनली वो अर्थ तक पहुंचती तो है, बट जब वापस निकलने को होती है तो इस लेयर से टकरा जाती है, टकरा के रीबाउंस होके अर्थ पे आती है। तो इस तरह से ये प्रोसेस चलती रहती है, जिसके कारण इनकी इंटेंसिटी बढ़ जाती है लाइट की, हीट एनर्जी की, और वो ज़्यादा और हीट करने लगती है। तो इसके कारण जो इफेक्ट कॉज होता है वो क्या कहलाता है, green house.
Green house effect कहलाता है। अब green house effect होने के कारण हीट क्या हो रही है, अर्थ पे टेम्परेचर जो है वो बढ़ने लगा है, टेम्परेचर बढ़ने लगा है तो ये ग्लोबल वार्मिंग कॉज कर रहा है, है ना। अब ग्लोबल वार्मिंग से क्या होगा, यदि हीट कंटिन्यू इस तरह से बढ़ती रही तो एक टाइम ऐसा आएगा कि जो अर्थ पे आइस है, आपको पता है पोलर रीजन में मेनली आइस है, तो ये जो आइस है ये पिघलने लगेगी और ये जो है आ, ये आ, फिर जो वाटर लेवल है और उसको बढ़ाएगी और जितने भी आ, मतलब समुद्री किनारे एरिया है, नदियों के किनारे एरिया है, वो क्या होने लगेंगे, सबमर्ज्ड होने लगेंगे। तो मेनली इसका रीज़न क्या है, green house effect है। Green house effect के कारण जो है ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। तो इससे बचने का एक ही तरीका है और वो ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें। जितने ज़्यादा प्लांटेशन करेंगे हीट एनर्जी उतनी ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी और हीट एनर्जी ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी और उतना जो टेम्परेचर है वो कम रहेगा। तो आज हमने अब दो टॉपिक कवर करे, एक कार्बन साइकिल और दूसरी जो थी वो green house effect. इन दोनों टॉपिक में यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे मैसेज करके, कमेंट करके, कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। एक बार बुक ज़रूर रीड करिएगा। Keep study, keep watching. Thank you so much.